Hello gamers, welcome back to Gaming Tactics YouTube channel. तो भाइयों कैसे हो आप सब? गाइस आज मैं आपके लिए एक iron farm का ट्यूटोरियल लाया हूँ जो कि चलता है 1.18 में और बिना कोई दिक्कत के चलता है यार। बहुत ही अच्छा एफिशिएंट फॉर्म है, इसमें आपको 400 से ज़्यादा आयरन भी मिल जाएगा। और वीडियो में हम लोग बिना कोई देरी करे चलते हैं, लेकिन उससे पहले यार जल्दी से जाके चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि यार हमें सब्सक्राइबर्स बहुत बुरी तरीके से चाहिए। हम लोग 900 के करीब में हैं और आप हमारा Discord Server भी ज्वाइन हो सकते हो जिसमें हम लोग बकवास कर सकते हैं। और आप कोई यूट्यूबर भी हो, नया नया चैनल है तो आप भी ज्वाइन हो जाना, हम लोग मज़े करेंगे दबा के और हम लोग साथ में ग्रो भी करेंगे यार। तो आप प्लीज़ आ जाना, मेरे साथ कुछ और यूट्यूबर भी हैं हमारे Discord Server में जो बहुत सारी बकवास करते हैं। तो गाइस चलिए अब हम लोग वीडियो में चलते हैं और जो भी आइटम्स चाहिए वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो भाइयों हम लोग पहले अपना कलेक्शन एरिया और किल चैम्बर बना लेते हैं, लेकिन उससे पहले यार आपको लाइक क्या करना होगा कि कोई फ्लैट सा एरिया देखना होगा, क्योंकि लाइक माउंटेन्स के अगर करीब में हुआ तो ये होगा कि जो आयरन गोलेम्स है वो माउंटेन्स के ऊपर स्पॉन हो सकते हैं। तो चलिए हम लोग पहले ये जगह फ्लैट सी ठीक ठाक है तो हम लोग यहाँ पे अभी हम लोग कलेक्शन एरिया बना लेते हैं। तो पहले इस ब्लॉक्स को तोड़ते हैं दोनों और यहाँ पे डबल चेस्ट लगा देंगे और ये ब्लॉक तोड़ेंगे और यहाँ पे हॉपर लगा देंगे क्रॉच करके। इससे जो भी है सामान हॉपर में गिरेंगे वो इसके अंदर चले जाएंगे चेस्ट के ऊपर। और अभी हॉपर के ऊपर क्रॉच करके एक कैंप फायर भी रख देंगे हम लोग। तो ये बन गया अपना छोटा मोटा कलेक्शन एरिया। ये कैंप फायर इसलिए है क्योंकि इससे क्या होगा कि जो भी कैट्स आएंगे तो वो कैंप फायर के ऊपर गिर के मर जाएंगे। इससे हमको स्ट्रिंग भी मिलेगा इस फार्म से। तो अभी हम लोग ये पूरा कवर कर लेते हैं, पूरे ब्लॉक्स लगा दो आप लोग कैंप फायर को एक छोड़ के। नाइस। अभी हम लोगों को ग्लास लगाना है राउंड, तो अभी ग्लास भी लगा लेते हैं हम लोग जल्दी से। एक दो तीन, वन टू थ्री, फिर यहाँ पे थ्री और यहाँ पे थ्री, ऐसे ही राउंड लगा लेंगे हम लोग, यहाँ पे मत लगाओ। और ऐसे ही राउंड हम लोग थ्री थ्री पूरे ग्लासेस लगा लेंगे। और ये बन गया अपना पूरा ग्लास लगा लिया हमने। अभी देखो आराम से खुल रहा है। और यहाँ पे नीचे भी एक ग्लास लगा लेना आप लोग, इससे क्या होगा कि जो भी छोटे कैट्स होंगे वो एस्केप नहीं कर पाएंगे, वरना वो एस्केप करेंगे तो आपका गेम लैग करने लगेगा। और अभी यहाँ पे कॉर्नर ब्लॉक्स भी हम लोग लगा लेते हैं पूरा। आप लगा सकते हो या छोड़ भी सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे, मगर मैं लगा रहा हूँ अच्छा दिखने के लिए। तो इसको हम लोग कंप्लीट कर लेते हैं। तो गाइस अभी हमको नीचे आना है और जो कैंप फायर है उसके ऊपर एक बटन लगाना है हमको। ये इसलिए क्योंकि हम लोग पीछे पानी डालेंगे, वाटर डालेंगे तो पानी उसके ऊपर नहीं जाएगा। अगर पानी चला गया तो कैंप फायर बंद हो जाएगा। तो इसलिए हम लोगों को यहाँ पे पानी लगा देना है। और ये बन गया अपना कलेक्शन एरिया पूरा तैयार। अभी हम लोगों को किल चैम्बर बनाना है।
तो अभी हम लोग किल चैम्बर बनाएंगे, इसके लिए हमें बटन्स चाहिए। ऐसे हम लोग तीन बटन लगाएंगे और मिडिल वाले बटन के नीचे एक और बटन लगा देंगे, और यहाँ पे मिडिल में एक बटन, फिर यहाँ पे थ्री बटन्स लगाएंगे, वन टू थ्री, और यहाँ पे एक बटन। ध्यान रखना इधर नीचे कोई बटन मत लगाना। अरे बटन के ऊपर क्राउच करके एक साइन बोर्ड लगा देना आप लोग, और उसके ऊपर लावा डाल देना। नाइस, ये बन गया हमारा किल चैम्बर। अभी हम लोग बनाएंगे प्लेटफॉर्म जहाँ पे आयरन गोलेम स्पॉन होंगे। तो चलिए गाइस वो बना लेते हैं हम लोग। हमको हर साइड एट एट ब्लॉक्स जाना है आगे। तो अभी हम लोग यहाँ पे ब्लॉक लगा लेते हैं, ये नहीं जो नीचे है यहाँ से हम लोगों को एट जाना है, one two three four five six seven eight. ऐसे ही हम लोगों को बाकी के तीनों साइड भी लगा लेने हैं ब्लॉक, एट एट ब्लॉक्स। और मैं जल्दी से लगा लेता हूँ और ये ख़त्म भी हो गया। और अभी हम लोगों को इनको कनेक्ट करना है इसको, तो जल्दी से वो भी कनेक्ट कर लेता हूँ मैं और आपसे मिलता हूँ उसके बाद। ये देखिए ऐसे पूरे साइड हमको कनेक्ट कर लेना है ब्लॉक्स को। और गाइस फाइनली ये भी कंप्लीट हो गया। और ये जो बाकी के जगह खाली है जो, वहाँ पे भी हमको ब्लॉक्स लगाना है, सिर्फ मिडिल का छोड़ के बाकी चारों एरिया में हमको लगा देना है। तो जल्दी से वो भी मैं लगा देता हूँ। और ये हमारा प्लेटफॉर्म तैयार हो गया। एंड now अब हम लोग क्या करेंगे कि इसका बॉर्डर बनाना पड़ेगा हमको, क्योंकि हम लोग यहाँ पे पानी डालेंगे तो हमको बॉर्डर भी बनाना पड़ेगा। तो इसको देख लो आप एक बार, यहाँ पे ऐसे ब्लॉक्स लगा के इसको पूरा राउंड हमको कवर कर देना पड़ेगा, स्क्वायर बनाना पड़ेगा। तो जल्दी से वो भी कर लेता हूँ मैं। और गाइस ये कंप्लीट हो गया। अभी हम लोगों को यहाँ पे कॉर्नर पे आना है और ऊपर एक और बॉर्डर बनाना है, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे चारों साइड हमको बनाना है, ब्लॉक्स लगा लेने हैं। तो मैं जल्दी से वो भी लगा लेता हूँ। एंड फाइनली ये भी ख़त्म हो गया अपना। और अभी हमको यहाँ पे कॉर्नर्स में चारों साइड चार ब्लॉक्स लगा लेने हैं, लाइक this, यहाँ ऐसे। और इसके ऊपर हम लोग पानी डालेंगे अभी और पूरा पानी से कवर कर देंगे लाइन से। एक ब्लॉक छोड़ो और पानी कंटिन्यू डालते जाओ पूरा, ये देखिए ऐसे। और यहाँ पे ऊपर लाइक ऐसा ही पूरा चारों साइड हमको पूरा प्लेटफॉर्म फुल कर देना है। और बीच में आके पानी रुक जाएगा, जहाँ पे अपना किल चेम्बर है वहाँ तक आके पानी रुक जाएगा। अगर आपका पानी नहीं रुक रहा, किल चेम्बर में जा रहा है, तो आपने कुछ गलत किया है, आपको प्लेटफॉर्म और थोड़ा बड़ा बनाना पड़ेगा। तो आप देख के वैसा बना लेना। ये देखिए बिल्कुल बीच में आके रुक जाएगा पानी अपना। तो हमें अभी बेड्स के लिए एक प्लेटफॉर्म बनाना पड़ेगा, तो जल्दी से मैं वो भी दिखाता हूँ। यहाँ पे हमको तीन ब्लॉक्स लगाने हैं बीच में आके, और इसको एक्सटेंड कर लेंगे एक साइड एक ब्लॉक, और ये थ्री हो गया। हमको सेवन बाई सेवन का प्लेटफॉर्म बनाना है टोटली, सिर्फ मिडिल में खाली छोड़ के पूरा सेवन बाई सेवन का प्लेटफॉर्म बन जाएगा ये।
ये देखिए ऐसे बना लेना है हमको। और इसके बाद बेड्स कैसा लगाना है वो भी मैं आपको बता दूंगा। ऐसे अपना प्लेटफॉर्म बन गया। अब हम लोग लगा लेते हैं बेड्स भी अपने। तो ये देखिए ट्वेंटी बेड्स चाहिए हमें। One two three four five six seven और ऐसे टर्न होके एट नाइन टेन और ऐसे बाकी के दस भी लगा लेंगे हम लोग। तो गाइस अभी हम लोग ये नीचे वाला प्लेटफॉर्म भी तोड़ देंगे, इसकी हमें अभी ज़रूरत नहीं है। और इसको जल्दी से हम लोग पूरा साफ तोड़ देंगे क्योंकि आयरन गोलेम फंस जाएंगे। और ये पूरा ब्लॉक्स हटने के बाद ये कुछ ऐसा दिखेगा हमको। अभी हमको विलेजर के लिए चेम्बर बनाना पड़ेगा, तो हमको यहाँ पे दो ब्लॉक्स छोड़ के पूरे ब्लॉक्स लगा लेने हैं और दोनों साइड दो दो ब्लॉक्स बचेंगे बॉर्डर के बाद। तो इसको एक और एक्सटेंड कर लेंगे हम लोग। और अभी मैं वर्क बेंचेस लगाना भी दिखा दूंगा आपको। हम लोग फ्लेचिंग टेबल लेंगे, आप भी यही लेना क्योंकि यही बहुत एफिशिएंट है और इससे डिस्कनेक्ट नहीं होते ज़्यादा। तो इस शेप में हमें लगा लेना है और इसको पूरा फिल कर देना है। और यहाँ पे हम लोग ग्लास लगा लेंगे। और गाइस फाइनली हमारा पूरा कंप्लीट हो गया। और इसके ऊपर हम लोगों को स्लैब्स लगाने हैं। अभी आप बीच में मत लगाओ फ़िलहाल, मैं बस आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ। ये हम लोग पहले कॉर्नर्स में लगा लेंगे। ऐसा करने से क्या होगा कि आयरन गोलेम यहाँ पे स्पॉन नहीं होंगे, वरना आयरन गोलेम बहुत दिक्कत देंगे स्पॉन होके, आप इनको मार भी नहीं सकते, मार देंगे आपको एक दो शॉट में। तो ये बीच के ब्लॉक्स भी हटा देता हूँ मैं, पहले हम लोग विलेजर्स को डाल देंगे। और आपको एक ग्रीन कोट वाले विलेजर को नहीं डालना है इसमें, क्योंकि ये कोई काम नहीं करता, तो इससे आयरन गोलेम स्पॉन नहीं होते। और ऐसे ही किड्स जो बच्चे विलेजर होते हैं उनको भी आपको नहीं डालना है इसमें। और एक हम लोग ऐसे दो बनाएंगे चेम्बर्स, तो एक में दस विलेजर्स जाएंगे। तो जल्दी से हम लोग दस विलेजर्स इसमें रख लेंगे। तो ये बेड को भी कनेक्ट हो जाएंगे, ग्रीन पार्टिकल्स आएंगे और साथ ही वर्क बेंच को भी कनेक्ट होंगे। तो दस विलेजर्स पूरे होने पे हम लोग इसको क्लोज कर देंगे। अभी ये रात है इसलिए काम नहीं करते, एक बार सुबह हो जाने दो तो फिर आयरन गोलेम स्पॉन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी हम लोग यहाँ पे लैंटर्न लगा रहा हूँ मैं, सी लैंटर्न। तो गाइस ये बन गया अपना विलेजर्स का एक चेम्बर। ऐसा ही हमको एक और चेम्बर बनाना है इसके ऑपोजिट साइड, तो मैं वो भी बना लेता हूँ, लेकिन आपको वर्क बेंच कैसा रखना है वो फिर से एक बार दिखा दूंगा मैं। तो चलिए ये भी दिखा देता हूँ, एक दो तीन चार पाँच और फिफ्थ वाले के ऊपर एक और रख दो, सेवन एट नाइन टेन, ऐसे दस ब्लॉक्स लग रख देने हैं आपको वर्क बेंचेस। और इसमें भी आपको विलेजर्स डाल लेने हैं, तो विलेजर्स आप रख लो इनमें।
और आप किड विलेजर को भी ला के रख सकते हो, मगर उनको बड़ा होने तक iron farm काम नहीं करेगा, तो आप बड़े विलेजर्स को ही लाना। और उसके बाद यहाँ पे लीव्स लगा लेंगे हम लोग, क्योंकि इससे आयरन गोलेम स्पॉन नहीं होंगे अपने बॉर्डर पे। आप चाहो तो स्लैब भी लगा सकते हो, मगर लीफ मेरे को बहुत अच्छा लगा तो मैं लीव्स लगा ले रहा हूँ। और गाइस ये हमको एक घंटे में करीब 400 के आसपास आयरन देगा और कभी-कभी कुछ ज़्यादा भी दे देगा। तो ये पूरा हम लोग फिल कर लेते हैं और देखते हैं। तो गाइस मैंने सुबह कर लिया क्योंकि रात में विलेजर्स काम नहीं करते फर्स्ट टाइम, तो इसीलिए आयरन गोलेम स्पॉन नहीं हो रहे थे, तो मैंने सुबह कर लिया। और साथ ही विलेजर्स काम करना शुरू हो गए और आयरन गोलेम स्पॉन होना स्टार्ट भी हो गए। उधर आप पीछे देख सकते हो एक और आयरन गोलेम स्पॉन होके आया है। तो गाइस इसमें हमको बहुत अच्छा खासा आयरन मिल जाता है और बहुत जल्दी जल्दी मिल जाता है। तो होप आपको ये iron farm का video पसंद आया हो। और आप डिस्कॉर्ड में भी मेरा ज्वाइन कर सकते हो और आपका फार्म काम नहीं कर रहा तो आप मेरे को बोल सकते हो, तो मैं आपको समझा दूंगा कैसे करना है। तो डिस्कॉर्ड आप ज़रूर ज्वाइन हो जाना। तो मिलते हैं यार अगले video में, जब तक के लिए good bye and peace out.